So question number twelve, next question is what are the main characteristics of family. Family की मेन करेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, फैमिली के महत्व के बारे में बताओ। Number one, spirit of responsibility, जिम्मेदारी की भावना, जिम्मेदारी होनी चाहिए। फैमिली की सबसे बड़ी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि जिम्मेदारी से काम करना चाहिए, ठीक है। Every birth, every child take birth in a family, he loves every person. हर बच्चा फैमिली में जन्म लेता है, वो, वो सबको प्यार करता है, रिस्पेक्ट देम, उनको रिस्पेक्ट देता है। Every member of family also love him, और हर एक मेंबर फैमिली का भी उसको प्यार करता है, ठीक है। सेम मैनर में फैमिली भी होप रखती है उससे कुछ, और उस बच्चे के भी कुछ होप होते हैं अपनी फैमिली के लिए। इसलिए जिम्मेदारी की भावना होती है बच्चे की फैमिली के लिए और फैमिली की बच्चे के लिए, ठीक है। Next is limited scope. Scope limited है मतलब आकार सीमित है। कैसे? Family is a small unit of society. Family जो है वो सोसाइटी की एक छोटी सी इकाई है। It has limited numbers, sorry it has limited members. Members limited होते हैं, वो दो भी हो सकते हैं, वो आठ भी हो सकते हैं, लेकिन एक लिमिटेड मेंबर होते हैं फैमिली में। जॉइंट फैमिली या न्यूक्लियर फैमिली होती है, दो तरह की, ठीक है ना। न्यूक्लियर फैमिली किसे कहते हैं? जहाँ पे मदर फादर और जो चिल्ड्रन होते हैं, और जॉइंट फैमिली में जहाँ पे uncle aunt grandfather grandmother भी होते हैं। Okay, next is based on universality. Universality मतलब यूनिवर्सल, सार्वभौमिक, मतलब कोई भी ऐसा समाज में विषय नहीं है जो परिवार के बिना पूरा हो, परिवार ही उसका जो है मेन पॉइंट रहता है। As well as there were small state in the ancient ancient time में क्या थी, छोटी छोटी स्टेट्स होती थी जहाँ छोटे छोटे ग्रुप्स में, कम्युनिटीज़ में, सोसाइटी में लोग रहते थे, मतलब अलग अलग सोसाइटी के अलग अलग लोग रहते थे, छोटे छोटे ग्रुप्स बना के, जैसे ट्राइब होता था पहले ज़माने में, कबीला, कबीला जिसको बोलते थे, कबीले में लोग रहते थे उस तरह से, ठीक है। Next is supplement of social traits, सामाजिक गुणों का पूरक, मतलब पूरक है, सामाजिक गुणों को ये पूरा करता है। परिवार और समाज दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। परिवार चलेगा तो समाज बढ़ेगा, समाज बढ़ेगा तो परिवार में भी परिवर्तन आएंगे, ठीक है। तो everyone develop according to his social virtue. Development जो है हर एक सोशल स्ट्रक्चर की फैमिली से ही होती है। लव, पेशेंस, ये सब चीज़ें जो है यहीं से आती हैं, ठीक है। ये सब परिवार की धरोहर है। बच्चा सहनशीलता सीखता है, सहन करना सीखता है, और भिन्न भिन्न तरह के जो गुण हैं उसमें विकसित होते हैं, वो यहीं से होते हैं, ठीक है। इस सब में समाज जो है वो बहुत बड़ी भूमिका अदा करता है। Next is centre of social organisation, same वही है, सामाजिक संगठन का वो एक सेंटर है, केंद्र है, जिसमें समाज के साथ मिलकर समाज का निर्माण करते हैं। परिवार समूह में समूह संगठन, गांव गांव, शहर शहर सम्मिलित होके उसको एक केंद्र बिंदु बनाते हैं, ठीक है।
Next is complete in the form of organisation. Organisation की फॉर्म में फैमिली एक कंप्लीट है खुद में, सारे कंपोनेंट होते हैं। बच्चे को जन्म जो है जब होता है फैमिली में तो वो उसको एक सोसाइटी प्रोवाइड करती है। फैमिली का कोई अंत नहीं होता, ये अपनी आगे आगे बढ़ती है और जो है समाज विकसित होता है। फैमिली जब बढ़ेगी तो समाज विकसित होगा। And the last one is development of initiative power. Initiative मतलब जन्मजात प्रवृत्तियों का विकास, पीढ़ी दर पीढ़ी आगे बढ़ते हैं। हर फैमिली में अलग अलग जनरेशन होती है, कुछ कॉम्बिनेशन होता है किसकी करेक्टरिस्टिक्स का, और ये जो है अपने आप में पूरक होता है और अलग अलग गुणों से चलती है, अलग अलग गुण होते हैं, जन्मजात कुछ प्रवृत्तियाँ होती हैं, परिवार की कुछ धरोहरें होती हैं जो बच्चा अपने पिता से, माता से सीखता है, कुछ दादा से, तो इस तरह से वो चलती है और एक अच्छे समाज का निर्माण करते हैं। ठीक है, सो ये आपका question12 था।